तो आज के सेशन में हम बात करेंगे एक बहुत ही common scam की जिसे कहते हैं pump and dump scheme चलिए समझते हैं कि इस scheme किस तरीके से काम करती है इस scheme की शुरुवात होती है जब किसी company का promoter या बड़ा shareholder अपने shares market में बेचना चाहता है लेकिन problem यह है कि उस company का stock इतना नीचे गिरावा होता है कि इस दाम पे बेचना उसके लिए काफी नुकसान दायक हो सकता है अब उस company की हालत ही इतनी खराब है कि वो company तो बदलने से रही और ना ही उस company के share prices अपने आप उपर जाएंगे अब उन share prices को उपर कैसे पहुचा आ जाए और अपना पैसा market से बाहर कैसे निकाला जाए तो अब यह promoter क्या करते हैं कि यह stock market operators को contact करते हैं और उनसे बोलते हैं कि आप इन share prices को pump करो pump यानि की उपर भगाओ अब आप उसको किस तरीके से करते हैं वो आपके उपर है तो यहाँ से start होता है phase 1 यानि की pumping of the shares तो यह जो operators होते हैं यह बहुत ही मजेवे खिलाड़ी होते हैं इनको पता होता है कि इस तरीके की stocks हैं इस तरीके की जो company आपने आप तो यह भागने से रही तो सबसे पहला काम वो यह करते हैं कि इस stock में कुछ trading activity शुरू कर देते हैं ताकि वो लोगों का ध्यान इस stock की तरफ आकरशित कर पाएं तो इसके लिए वो और दूसरे operators मिलके उस stock की trading आपस मही करना शुरू कर देते हैं एक बेच रहा है एक खरीद रहा है एक बेच रहा है एक खरीद रहा है तो यह सारी की सारी trading आपस मही हो रही है बाहर वाले investors अभी तक इस stock में नहीं गुसे हैं पर यह trading के लोग इस तरीकी से करते हैं कि stock के prices जो है 5%, 10% या 15% उपर भागा देते हैं अब होता यह है कि जब बाहर से दुनिया देखती है stock को कई technical traders हैं या फिर retail investors हैं उनको लगता है कि stock में एक price volume breakout हो गया है बाहि क्योंकि volume बढ़ गई है stock में अचानक से और price भागने लग गया है इसकी वज़े से शुरू शुरू कि कुछ investors और traders अपना पैसा stock में लगाना शुरू कर देते हैं और इसकी वज़े से stock का price फड़ा और भाग जाता है लेकिन इस operator का यह काम नहीं है कि stock को सिर्फ 10-15% भगा करके promoter को बाहर निकलना इस operator को भगाना है stock को 50%, 100% या even 200% तो इसके लिए तो अभी बहुत सारी technique उनको और लगानी बची है अब वो क्या करते हैं कि एक mass propaganda campaign चलाते हैं सबसे पहले वो हजारों लाकों retail investors को fake SMS भेजते हैं कि देखे इस company में बड़े investors जैसे कि राके जुनजन वाला हो गए या रादा किशन दमानी हो गए वो लोग इस company में stock खरीद रहे हैं वो लोग इस company में shares खरीद रहे हैं अब यह सारे messages fake होते हैं असल में ना तो राके जुनजन वाला जी इस stock में पैसा लगा रहे हैं ना ही रादा किशन दमानी इस stock में पैसा लगा रहे हैं लेकिन आप यह समझे कि एक लाक investors को इस तरीके का message मलता है उसमें से 10,000 लोग भी इनकी बातों में आ गए तब भी इनका काम चल जाता है इसी तरीके से यह WhatsApp messages में काफी active हो जाते हैं और इस तरीके के hot tips या फिर insider news देते हैं कि देखिए इस company के share जो हैं बहुत ही hot हैं और इसमें आपको पैसा लगाना चाहिए इसके बाद यह अगबारों में फिर यह fake news publish कराते हैं इस company का turn around हो रहा है यह company पहले काफी weak थी लेकिन इसके management ने इस तरीके decisions लिये हैं और इस तरीके के collaboration कर रहे हैं इतने बड़े-बड़े इनके plan हैं और देखिए company का stock किस तरीके से भाग रहा है फिर कभी-कभी जो जो टीवी पे analyst आते हैं उनके थुरू भी जाकर के recommendation दिलवाते हैं कि देखिए यह company जो है एक multi-bagger बनने वाली है और यह जो है साही time है इस stock में गुसने का तो अब आप समझिए इतना बड़ा mass propaganda campaign चलता है और जब उसकी वज़े से जब लोगों का ध्यान आकरशित होता है इस stock की तरफ और वो जब stock का price देखते हैं कि वो stock 10%, 15%, 20% भाग चुका है ऐसे में investors को लगता है बात तो सही है देखिए वहाँ पे news भी आ रही है बड़े-बड़े investors इस stock में invest कर रहे हैं वो TV वाला analyst बोल रहा है कि यह company multi-bagger बनने वाली है तो जब ऐसी state आती है तो यह जो investors हैं यह भारी मातरा में इस company के stocks उठाने के लिए अपना पैसा डालना शुरू कर देते हैं और यहाँ से जो है वो stock भागना शुरू करता है लेकिन अभी तो शुरुवात हुई है जैसे ही लोग अपना पैसा लगाना शुरू करते हैं stock में और वो देखते हैं कि उस stock 10 दिन में 20% भाग गया या एक महिने में 25-30% भाग गया तो वो अपने दोस्तों को बताते हैं अपने family को बताते हैं देखो मैंने stock में पैसा लगाया था है कि stock 100%, 200%, 300% भाग चुका होता है अब यहां से phase 2 शुरू होता है dumping of shares अब यह operator जो है promoter के पार जाके बोलता है कि साब मेरा काम तो हो गया मैंने आपकी company के stocks को उपर पहुंचा दिया है अब आपको जो करना है आप करो तो promoter क्या करता है promoter के तो बारे नहारे हो गए तो अब वो क्या करता है अपने shares बेचना शुरू करता है अब ध्यान देने की बात यह है कि उसको यह पता है कि अगर मैं बहुत तेजी से shares बेचूंगा तो लोगों को समझ में आ जाएगा तो वो क्या करता है धीरे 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 करके share से अपने बेचना शुरू कर देता है और कुछ दिनों में और कुछ हफतों में वो stock से पूरी तरीके से बाहर हो जाता है अब आप समझे लोगों की situation अब लोगों ने stock खरीदा हुआ है अब जिन लोगों ने stock को खरीदा हुआ है वो वेट कर रहे हैं कि stock उपर जाए लेकिन अब उ stock को खरीदने वाला कोई बचा नहीं क्योंकि news flow खतम हो गई है किसी के pumping करने के कोई और stock को pump करने वाला बचा नहीं है तो stock जो है दिरी दिरे करके गिरना शुरू करता है तो अब कई लोग जो होते हैं उनको लगता है कि हाँ ठीक है भाई इतना दूर stock भागा है तो छोटा बोटा correction हो रागो stock में और उस stock से वो exit लेते नहीं है लेकिन अब यह stock गिरना शुरू करता है और फिर जो है वो जहां से शुरू हुआ था वहाँ पर जाकर के रुपता है और रोज और जितने investors से stock में फसेव हैं हर रोज वो market में आते हैं अपना order डालते हैं हर रोज यह company lower circuit लगाती है और हर रोज उन लोगों के order reject होते हैं तो situation कभी-कभी इतनी बुरी बन जाती है कि लोग फसेव हैं वो देख रहे हैं उनकी आँकों के सामने वो stock 10%, 20%, 30%, 50% गिर रहा है लेकिन वो stock से बाहर नहीं निकल पाते हैं तो आप समझी सकते हैं कि कितना बड़ा-बड़ा नुकसान लोग लेते हैं इस तरीके के scam में अब आपको मैं कुछ अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल्स दो हूँ Amtech India का stock देखिए इस कंपनी पर कुछ इल्जाम थे कि कुछ financial irregularities में कर रही थी लेकिन उनने क्या किया कि अपनी कंपनी का नाम चेंज कर दिया Amtech India से cashtech और इन्होंने एक बहुत बड़िया pump and dump scheme चलाई और हजारों investors को इस stock में नुकसान हुआ इसी तरीके से आप देखें Surana Solar इसके बार में मैंने एक और वीडियो में बात किये बहुत ही बड़ा pump and dump operation था और इस stock के खास बात यह लगती है मिरको कि ना केवल इस stock में लोगों को लोगों ने एक बार पैसा कवाया बल्कि दो बार पैसा कवाया तो समझी सकते हैं कि जो लोग market में आते हैं वो ध्यान नहीं देते कि एक बार जब इस company में pump and dump हो चुका है तो दूसरी बार भी हो सकता है पर बात वही है अगर आप आंग बन करके अपना पैसा market में लगाएंगे तो आप किसी पर इल्जाम नहीं दे सकते अगर आप अपना पैसा खो देते हैं और बाइदे वह यह pump and dump schemes जो सिर्फ इंडिया में special नहीं है यह दुनिया भर में चलती है अगर आपने वह famous movie देखी है Wolf of Wall Street महाँ पर Jordan Belford नाम के trader ने इसी तरीकी के scheme चला करके US के बहुत सारे investors को बेवकूफ बनाया था अब जहां तक इंडिया की बात है SEBI इन pump and dump schemes को पता लगाने के लिए और इन पे action लेने के लिए काफी कोशिश कर रहा है लेकिन जिस लेवल पर यह operators काम करते है SEBI के लिए practically impossible है इन सब लोगों को पकड़ना इसी लिए responsibility SEBI की नहीं है responsibility आपकी है तो अब मैं आपको तीन चीज़े बताता हूँ जिन चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप इन pump and dump scheme से बच सकते हैं पहली बात तो यह कि आपको कोई SMS या WhatsApp मेसेज आता है जहां पर किसी stock का recommendation है या फिर यह बोला जाता है कि किसी बड़े investor ने उसमें पैसा लगाया है तो उस पे आप कभी भी विश्वास ना करें अब यह आप logically आप इस चीज़ को सोचें अगर इतना अच्छा stock है कोई अंजान आदमी आपको SMS करके क्यों बता रहा है वो खुद stock लेकर के बैट क्यों नहीं जाता दूसरी बात जो यह experts आते हैं टीवी पे या फिर न्यूस पेपर पे वो जो advice देते हैं कि इस stock में आपको कैसा लगाना चाहिए उस पे भी आप आँख बन करके पैसा कभी ना लगाएं और तीसरी और सबसे important बात इस stock market की यह है कि अगर आप long term में successful बनना चाहते हैं तो आपको अपने खुद की research करने पड़ेगी आपको खुद financial statements पढ़ना आना चाहिए खुद fundamental analysis करना आना चाहिए ताकि आप इस stock market में एक पैसा लगाने के पहले भी खुद पता करें, खुद समझें कि कौन से stocks में पैसा लगाना चाहिए और कौन से stocks से दूर हना चाहिए तो ये था pump and dump scheme तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको pump and dump scheme क्या होती है किस तरीके से काम करती है समझ में आ गया होगा अगर आपको इसको लेकर के कुछ questions हैं तो नीचे आप comment section में डालिए हम आपको answer करेंगे और अगर आपने इस channel को subscribe अभी तक नहीं किया है तो कर लिजिए क्योंकि आपको यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा हम से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद